ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। आपकी राशि के जातकों में कुछ असाधारण गुण होते हैं, कुछ असाधारण व्यक्ति होते हैं, उनकी क्या पहचान है? हर एक व्यक्ति अपने जीवन में कुछ उद्देश्य लेकर चलता है। अच्छे और बुरे उद्देश्य दोनों हो सकते हैं। कई बार हमें पता होता है कि उद्देश्य सही है, कई बार बिना उद्देश्य के जीवन हम जीते रहते हैं। लेकिन आपकी राशि के कुछ असाधारण व्यक्ति होते हैं, उन असाधारण व्यक्तियों के 8 संकेत होते हैं और आप भी असाधारण हो सकते हैं अगर आपके साथ इन संकेतों का मेल हो रहा होगा। वो कौन से संकेत है, यकीन मानिएगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने बारे में बहुत ही विस्तार से और बहुत ही अलग चीजें जानने वाले हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और ये वीडियो अंत तक देखकर उन 8 संकेतों को पहचानने की आवश्यकता है। दोस्तों, सबसे पहला संकेत मिलता है कि अगर आप में काम, क्रोध, लोभ, मोह, इन सभी का आगमन जो मन में है वो बंद हो जाता है। थोड़ा बहुत सामान्य रूप से होना एक अलग बात है, लेकिन आप अपना स्वार्थ छोड़कर दूसरों की मदद में डेडिकेट हो जाना, ये सबसे पहला और मूल संकेत है कि आप व्यक्ति, आप कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, आप असाधारण व्यक्ति हैं। आपकी कुंडली में जो ग्रह हैं आपके लिए बहुत ज्यादा पॉजिटिव साइन अप करेंगे और बहुत बार आपको बहुत बुरी कंडीशनों से निकाला भी है। तो ये बहुत बड़ा संकेत है कि काम, क्रोध और लोभ सामान्य रूप से इस जीवन में होना दिखावे तौर पर एक अलग बात है, लेकिन वास्तविकता में उनके मन में ऐसा कुछ भी नहीं होता है और यह संकेत बहुत इंपॉर्टेंट संकेत है। दूसरा संकेत है कि वह लोग जो उनकी नींद अचानक ब्रह्म मुहूर्त में खुलती है, सुबह 3 से 5 बजे का जो वक्त होता है वो ब्रह्म मुहूर्त का होता है, और अगर आप अचानक 3 से 5 बजे के बीच आपकी नींद खुलती है तो यह जो संकेत है यह बहुत बड़ा संकेत है और ये कोई असाधारण संकेत नहीं है दोस्तों, ऐसा बार-बार होना। तीसरा संकेत है कि व्यक्ति अपना स्वार्थ छोड़कर दीन, हीन, दुखी, गरीब जो भी व्यक्ति हो, बिना अपना स्वार्थ सोचे, अपना अच्छा बुरा सोचे, बिना कुछ अच्छा बुरा आगे पीछे सोचे, उस व्यक्ति की मदद के लिए पूरा डेडिकेट हो जाता है, अपना धन, समय, पैसा सब न्यौछावर कर देता है। तो यह जो संकेत है यह भी असाधारण व्यक्ति की संकेत है दोस्तों। और ऐसा आपके साथ होता है, आप ऐसा करते भी हैं, खुद को कई बार समझाते भी हैं कि मैं नहीं करूं ऐसा, लेकिन फिर भी खुद को नहीं रोक पाते और वैसा आप करते ही हैं। अगला संकेत है कि वह जातक जिनको खुशबू, सुगंध महसूस होती है, एक ऐसी सुगंध महसूस होती है कि उन्हें ऐसा लगता है कि कोई दिव्य शक्ति, कोई हमें अंदर से कोई गाइड कर रहा है, कोई हमें रास्ता दिखा रहा है, कोई राह दिखा रहा है, ऐसा उनका अनुभव होता है। वो अनुभव कभी किसी के साथ ऐसा शेयर नहीं कर पाते, लेकिन उनके मन और आंतरिक मन में यह चीजें उन्हें लगती है। साथ ही इसमें एक और संकेत ये लगता है कि उन्हें ऐसा अनुभव होता है कि कोई शक्ति हमें चला रही है, कोई शक्ति हमें इंगित कर रही है, मन से कुछ बातें कह रही है जो हम कहना चाहते हैं।
और एक और संकेत है कि उनका जो सिक्स सेंस है वो जागृत हो जाता है। उन्हें पता लगता है कि भविष्य में क्या होने वाला है, कौन सी चीजें बुरी और कौन सी चीजें अच्छी होने वाली है, वो उन्हें संकेतित हो जाती है। और घटने के बाद वो खुद से ये बात कहते हैं कि ऐसा तो मेरे साथ हुआ था या ये बात तो मैंने ऑब्जर्वेशन की थी। और यही संकेत, जो तीनों संकेत आपस में मिलते हैं, यही तीनों संकेत असाधारण व्यक्तित्व की, असाधारण व्यक्ति आपके होने का एक बहुत बड़ा परिचय देती है। दोस्तों, इसे डरने और घबराने की आवश्यकता नहीं है। ये बहुत बिरले और बहुत कम लोगों के साथ इस तरह का अनुभव होता है। आपके साथ भी ऐसा अनुभव होता होगा। अब एक और मूल संकेत यहां मिलता है कि व्यक्ति ईश्वर को सब कुछ मानता है। उनका सुख दुख अच्छा बुरा पूरा आसरा उनका ईश्वर पर है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो ये जो भाव उत्पन्न होना ईश्वर के प्रति, यह भी एक बहुत बड़ा संकेत है असाधारण व्यक्ति का होने के लिए। अब रही बात, कुछ एक्स्ट्रा टिप्स मैं आपको दे देता हूं कि ऐसे जातकों को मन में एक डर होता है कि कोई हमारा बुरा कर देगा, कोई अज्ञात डर होता है। आपका कोई भी बाल बाका नहीं कर सकता है, ये बात याद रखिएगा। आप पर ईश्वर की यह संकेत अगर आपसे मिल रहे हैं, जरूरी नहीं कि पूरे संकेत मिले, अगर आपको एक या दो संकेत भी मिल रहे हैं, अगर आपसे एक या दो संकेत मिल रहे हैं तो जरूर कमेंट्स बताएं कि आपसे संकेत मिल रहे हैं, आपके साथ क्या अनुभव होता है। अगर ये सब कुछ चीजें आपके साथ अनुभव हो रही है तो आप असाधारण व्यक्तित्व के धनी हैं। ईश्वर के आप पर असीम अनुकंपा है और कोई भी व्यक्ति आपका कभी भी कुछ बुरा नहीं कर सकता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप आए, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात करें। उसका फीस और शुल्क लागू है, जो हमसे मदद हो पाएगी जरूर आपकी करेंगे। एक निवेदन है कि ये वीडियो में जो बताई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएं। और दोस्तों, एक और निवेदन है कि वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम जरूर लिखें। ओम नमः शिवाय।